स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में, और आज हम अपनी प्रोनाउन का फोर्थ पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं, जिसके अंदर हम डेमोन्स्ट्रेटिव केस या डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन देखेंगे। एक बार जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं कि हमने अब तक क्या क्या कर लिया है, या फिर इंट्रोडक्शन हम बात करेंगे प्रोनाउन कहते किसको हैं। A word used in place of a noun, एक नाउन की जगह पे आने वाले शब्द को हम प्रोनाउन कहते हैं। जैसे सचिन प्लेज क्रिकेट, आप दोबारा से सचिन का यूज ना हो, मतलब उसकी जगह पर हम क्या लगाएंगे, ही। अगर वो लड़का है तो ही, लड़की है तो शी, और कोई चीज है तो इट, अगर बहुत सारे हैं तो दे हम यूज करेंगे। ये हम मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर, और वो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं, आप जाकर देखेंगे तो एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है। ओके, टाइप्स ऑफ प्रोनाउन की बात करें तो कितने टाइप के होते हैं ये मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं, और इनमें से हमने कौन कौन से कर लिए अब तक। तो पर्सनल प्रोनाउन हम कर चुके हैं, जिसके अंदर हमने first person, second person, third person, ये तीन पर्सन हमने देखे थे। ये फर्स्ट पर्सन बात करने वाला, सेकंड पर्सन बात सुनने वाला, थर्ड पर्सन जिसके बारे में बात हो रही है, इसके बारे में हमने देखा था। पोसेसिव प्रोनाउन हमने देखा था और बहुत अच्छे से ये चीजों को हमने क्लियर किया था। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वो होता है जिसके अंदर डूअर और रिसीवर अगर सेम हो तो वहां पर उस केस में हम क्या यूज करते हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज करते हैं। एम्फेटिक प्रोनाउन हमने देखा था। एम्फेटिक प्रोनाउन में क्या होता है कि ये काम सब्जेक्ट ने खुद किया है, इसके ऊपर एम्फसाइज किया जाए यानी जोर डाला जाए या फिर कहें इसके ऊपर स्ट्रेस दिया जाए, तो ये काम कौन करेगा, कि एम्फेटिक प्रोनाउन करेगा। फिर हमने देखा था डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है बांटना, एक एक करके बात करना। याद हो तो ईच, ईदर और नाइदर, ये हमने आ, हमने देखा था कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन का काम करते हैं ये वाला और ये वाला। क्लियर यहाँ पे। इसके साथ साथ हमने एनी, ऑल, ये सारी चीजें भी डिस्कस की थी। तो अब तक हमारे सामने पांच टोटल प्रोनाउन हो चुके हैं, टाइप पांच टाइप के प्रोनाउन हो चुके हैं, और आज हम करने वाले हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। ओके, इस शब्द को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं जब मैंने बेसिक की बेसिक्स करवाए थे। बेसिक्स किसके, एडजेक्टिव के, अगर मैंने आपको बेसिक करवाए थे, अगर आपको वो याद है तो उसके अंदर हमने डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव के नाम से किया था, और एक छोटा सा ओवरव्यू मैंने आप लोगों को वहां पर करवाया भी था कि प्रोनाउन प्रोनाउन वर्सेस एडजेक्टिव में इसका डिफरेंशिएट वहां पर कराया था कि कैसे हम पहचानेंगे कि कब ये प्रोनाउन बन रहा है, कब ये एडजेक्टिव बन रहा है। तो एक बार सारा क्लियर कर देते हैं। तो यहां पर आज हम करने वाले हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। अगर आप लोगों ने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाकर देखिए, ताकि आप लोगों का आज का जो ये कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो जाए।
फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि कोई भी अगर पहली बार देख रहा है तो थोड़ा बहुत उसको मैं अच्छे से समझा दूं, लेकिन देखो फुल नहीं कर पाऊँ, मतलब कि हंड्रेड परसेंट नहीं समझा पाऊंगा, क्योंकि इसके पीछे रीजन ये है कि बेसिक्स मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं। तो सेंटेंस ब्रेक करना, ये एडजेक्टिव है, ये एडवर्ब है, ये वर्ब है, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, कहाँ ऑब्जेक्ट बन रहा है, कहाँ सब्जेक्ट बन रहा है, तो ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। तो वो सारी चीज़ें फिर से एक वीडियो के अंदर करवाना तो यार बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाता है वो चीज़, और मैं नहीं चाहता कि ये ज़्यादा वीडियो लेंथी हो। तो रिक्वेस्ट यही रहेगी, जाकर पहले वाली वीडियो आप देख लें। ओके, स्टार्ट कर लेते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। पहले तो डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब क्या होता है सर? डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है संकेत, संकेतवाचक, यानी इशारा करना। संकेतवाचक कौन कौन से आते हैं यहाँ पर जरा देख लो, this, that, these, those, ये आते हैं हमारे सामने। और यहाँ पर बाकायदा मैंने डिजिटल का यूज करते हुए, मतलब पावर है अपने पास, हम फोटो शोटो लगा सकते हैं और वो फोटो लगाई है मैंने। तो सिंगुलर और सिंगुलर ध्यान देना, अगर कोई चीज नजदीक है क्लोज तो उसके लिए हम दिस लगाएंगे। अगर कोई चीज सिंगुलर के अंदर ही है, अगर कोई चीज फार अवे यानी दूर है तो उसके लिए हम क्या लगाएंगे, दैट लगाएंगे। यानी दिस और दैट दोनों लगते किसके लिए हैं, सिंगुलर के लिए, और नजदीक ये जो दिस जो है वो नजदीक के लिए और दैट जो है वो दूर के लिए। ये चीज हमने यहां पर देखी। दीज और दोज, अगर कोई चीज प्लूरल है और नजदीक है तो दीज, अगर कोई चीज ज्यादा है और दूर है तो those. Clear? तो इन दोनों में सिमिलैरिटीज क्या है दीज और दोज में, ये लगते किसके लिए हैं, प्लूरल के लिए, लेकिन दीज जो है वो नजदीक के लिए और दोज जो है वो दूर के लिए। क्लियर? तो ये चीजें थी this, that, these, those. कहाँ इसका यूज करेंगे वो तो अभी हम बात करेंगे, लेकिन इनके मीनिंग में क्या डिफरेंस है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया है। ओके, तो एक बार ये रफ कर देते हैं सारा। डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है संकेत। प्रोनाउन किसको कहते हैं, जो नाउन की जगह पे आ जाए उसको कहेंगे। और यहाँ पर हमने डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन देख रहे हैं तो इसकी तरफ एक तरीके से इशारा करते हुए किसी नाउन की जगह पे आएगा, तो ये चीज तो क्लियर होगी, डेफिनेशन क्लियर हो जाती है डेमोन्स्ट्रेटिव की। अब इस एग्जाम्पल में जाने से पहले रमेश वाले पे एग्जाम्पल पे आ जाते हैं। अब ये भी एग्जाम्पल कराऊं तो एक चीज जरा ध्यान रखना, अगर आप कंपैरिजन कर रहे हैं तो यहां पर हम एक तरीके का कंपैरिजन करेंगे। अगर आप कंपैरिजन कर रहे हैं, तुलना कर रहे हैं, तो चीजों का ध्यान रखना है। हमेशा जो कंपैरिजन है वो सेम चीजों के बीच में होगा। अगर आप कंपैरिजन कर रहे हो सब्जेक्ट के बीच में तो अगली बार भी सब्जेक्ट आएगा। क्लियर? कंपैरिजन अगर ऑब्जेक्ट में हो रहा है तो ऑब्जेक्ट के बीच में ही कंपैरिजन होगा।
मतलब क्या है इसका सर? मतलब ये है, अगर आप कंपैरिजन वेट का हाइट के साथ कर रहे हो तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं सर, ये नहीं हो सकता। तो वही वेट का कंपैरिजन वेट के साथ और हाइट का कंपैरिजन हाइट के साथ होगा, इस चीज को ध्यान रखना है। अभी ये क्यों बोला है थोड़ी देर में चीजें क्लियर कर दूंगा। ओके, फिर से सुनो, अगर कंपैरिजन कर रहे हो तो चीजें सेम रखनी है। सब्जेक्ट का कंपैरिजन हो रहा है तो सब्जेक्ट ही रखा जाएगा, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट ही रखा जाएगा। अभी मैं करवाता हूं इस चीज को। ओके, इस चीज को रफ करते हैं और इस वाले सेंटेंस में आते हैं। तो सबसे पहले हमारी ट्रिक क्या रह रही है किसी भी सेंटेंस को करने की, तो हम पहले उसको करेंगे ब्रेक। तो इसमें रमेश is taller than, ये तो बात की बात है कि आई आएगा या मी आएगा वो अभी डिस्कस कर लेंगे। और मुझे लगता है कि हर बच्चा ये मी के ऊपर बैठा होगा कि सर मी लगाएंगे इसके ऊपर हम, कोई ना अभी करते हैं इस चीज को। तो Ramesh is taller than I या मी, तो इसको ब्रेक करें तो इज है यहाँ पर मेन वर्ब, रमेश क्या है, रमेश है यहाँ पे सब्जेक्ट जिसके बारे में बात हो रही है, सेंट्रल आइडिया है, नाउन है, प्रॉपर है, याद हो तो चीजें मैंने ऑलरेडी कर रहे हैं कर रहे थे। अब ये टॉलर क्या है, ये है एडजेक्टिव, ये होगी एडजेक्टिव, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहे हैं। देखो एडजेक्टिव भी तीन टाइप की होती हैं, डिग्री चलती है सच्ची, एडजेक्टिव की डिग्री चलती है, एक पॉजिटिव चलती है, एक कंपैरेटिव चलती है और एक सुपरलेटिव चलती है। कंपैरेटिव मतलब पॉजिटिव में पॉजिटिव जैसे टॉल, कंपैरेटिव में जैसे टॉलर और सुपरलेटिव में टॉलेस्ट। तो ई आर और ई एस टी लगाकर डिग्री चलाई जाती है किसकी, एडजेक्टिव की। क्लियर। पॉजिटिव का हम यूज वहां करते हैं जस्ट सिंपल, हमें किसी के बारे में बस बताना है कोई चीज। पॉजिटिव का इन the sense ये नहीं है कि हम उसके सामने सिर्फ अच्छा ही अच्छा ही करेंगे, भाई हमने बता दिया, अगर वो अच्छा है तो अच्छा बोल दिया, बुरा है तो हमने बुरा बोल दिया। कंपैरेटिव का मतलब है, कंपैरेटिव का मतलब है तुलना कर देना, किसी भी दो इंसानों के बीच में तुलना कर देना, तो कंपैरेटिव आ जाता है। सुपरलेटिव, सुपरलेटिव का मतलब बताओ कि भैया ये तो सबसे बेस्ट चीज है, इससे तो ऊपर कोई है ही नहीं, वो होती है सुपरलेटिव, नाम से क्लियर हो रहा है। तो ये एडजेक्टिव हो गया। तो यहां पर ये जो टॉलर लगा हुआ है ये कंपैरेटिव डिग्री लगी हुई है, यहाँ पे कंपैरिजन किया जा रहा है, तुलना की जा रही है यहाँ पे रमेश के बीच में और ये आई या मी के बीच में कंपैरिजन हो रहा है यहाँ पे। तो ये जो चीज है ये एक क्लोज है। क्लोज क्या होता है सर? भैया क्लोज वो होता है जिसमें सब्जेक्ट प्लस में वर्ब का पेयर मिल जाए। अगर एक सेंटेंस में सब्जेक्ट प्लस वर्ब दो बार आए हुए हैं तो समझो उसमें दो क्लोज हैं, यानी दो सेंट एक सेंटेंस में दो क्लोज हैं, उन दोनों को जोड़ने के लिए कंजंक्शन लगाई जाती है। समझना, कंजंक्शन जो है वो जोड़ने का काम करती है। वो अलग चीजें हैं कि सबऑर्डिनेट कंजंक्शन क्या होती है उसके बारे में बाद में बात करेंगे, जस्ट सिंपल इसको समझो। कंजंक्शन वो चीज है जो दो चीजों को जोड़ देती है। भाई सिंपल सी बात है, अगर दो पेज को आपको आपको जोड़ना है तो स्टेपलर का यूज करते हैं या फिर किसी भी गम का यूज कर लेते हैं। गम मतलब उदासी का नहीं, जो हम चिपकाने के लिए यूज करते हैं उसका यूज कर लेते हैं।
तो सेम चीज अगर हम रियल लाइफ में कर रही हैं तो सेम ऐसा ही है कि यहाँ पर इंग्लिश ग्रामर में भी वो चीज करने वाले हैं कि दो सेंटेंस को जोड़ना है, दो नाउन को जोड़ना है, दो प्रोनाउन को जोड़ना है, दो एडजेक्टिव को जोड़ना है, दो वर्ब को जोड़ना है, दो एडवर्ब को जोड़ना है, उसके लिए हमें कंजंक्शन की जरूरत पड़ती है। क्लियर? ये फिर से सारी चीजें आ रही हैं क्योंकि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। जो पढ़ रहे हैं कंटिन्यूटी में, जिन जिन्होंने पहले वाली वीडियो लगा रखी है तो उनको तो ये चीजें समझ में आ रही होंगी मैं क्या डिस्कस कर रहा हूं, सब्जेक्ट, वर्ब, ये कंजंक्शन क्या होती है। ओके, तो ये क्लोज नंबर वन हो गया और ये then यहाँ पर कंजंक्शन हो गया। एक और क्लोज को जोड़ने के लिए आ रही है, यहाँ पर एक और क्लोज है। क्लियर? अब ये then आया। अब इस सेंटेंस को अगर पढ़ें, Ramesh is taller than, comparison किसके बीच में हो रहा है? रमेश, यानी रमेश क्या बना हुआ है? सब्जेक्ट। तो अगली बार भी क्या आएगा मुझे बताओ जरा, सब्जेक्ट आएगा। मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा ना, कंपैरिजन हमेशा सेम चीजों के बीच में हो रहा है। अगर कंपैरिजन सेम चीजों के बीच में हो रहा है तो यहां पर अगर आप सब्जेक्ट के बीच में कंपैरिजन कर रहे हो तो अगली बार भी सब्जेक्ट आएगा, इस चीज का ध्यान रखना। तो यहां पर मी नहीं आई आएगा। Clear? Ramesh is taller than I होगा, आई यहां पर सब्जेक्ट नंबर दो बनेगा। अरे भैया ये सब्जेक्ट बना हुआ है, ये मी एक ऑब्जेक्टिव केस है, आप कैसे कर सकते हो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन? आप सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट के साथ करोगे ना, तभी तो बोला कंपैरिजन हमेशा सेम चीजों के बीच में होता है। हाइट के बीच कंपैरिजन कर रहे हो तो हाइट के साथ ही कंपैरिजन करोगे ना, ऐसा तो है नहीं हाइट का कंपैरिजन आप वेट के साथ कर दोगे, ये तो पॉसिबल नहीं हो सकता। सेम चीज सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट के साथ ही होगा, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्ट के साथ ही होगा। इस चीज को हम बहुत अच्छे से करेंगे अभी, इस चीज को समझ में आया? अब फिर से देखो, Ramesh is taller than I, यहां पर सब्जेक्ट नंबर दो बन गया, इसका कंपैरिजन इसके साथ हो गया, तो ये हो गया। सर अगर ये सब्जेक्ट है, आई अगर सब्जेक्ट बना है तो इसके लिए वर्ब कहाँ है? सर आपने स्टार्टिंग में ही बोला हुआ है, जब से हमने बेसिक की क्लास लगाई है तो आप कहते आ रहे हो कि सब्जेक्ट आएगा और उसके लिए वर्ब आएगी, ये तो सर हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, लेकिन आपने सब्जेक्ट लगा दिया, वर्ब कहाँ गई? भाई सवाल तो बहुत बड़ा है। तो सब वर्ब जो है वो यहाँ पर एम है, वो अंडरस्टूड है। अगर आप ये लिख देते हो Ramesh is taller than I am तो कोई पहाड़ नहीं टूट पड़ेगा। अगर आप ये लिख देते हो Ramesh is taller than I, तब भी सेंटेंस सही है। यहां पर ये अंडरस्टूड का मतलब है लिखो ना लिखो फर्क नहीं पड़ता, कहां लिखी जाएगी कहां फर्क पड़ेगा वो हम जैसे जैसे आगे चलेंगे वहां बता दूंगा। अभी यहां पर ज्यादा दिमाग के घोड़े जलाने की मतलब या दौड़ाने की जरूरत नहीं है। मेरे साथ चलो, चीजें जो हम अच्छे से क्लियर करेंगे। यहां पर समझाने का मेन पर्पस ये था कि सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट के साथ होगा। अभी तो this that के ऊपर आया भी नहीं हूं, फिलहाल मैंने ये चीज बताई है। अब मैं सारा रफ कर रहा हूं और इस सेंटेंस के ऊपर आएंगे हम।
ओके, ये सेंटेंस हो गया। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अगर किसी ने लिखा नहीं है। ये सब्जेक्ट है, ये मेन वर्ब है, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। आपको पता हो तो जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम करती है तो इसके बाद एडजेक्ट सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं। ये कंजंक्शन है, ये आई मी नहीं आएगा, आई आएगा, ये सब्जेक्ट नंबर दो हो गया। और इसके बाद आई जो एम जो वर्ब है वो अंडरस्टूड है, रमेश नाउन है, प्रॉपर है। Clear? Okay. The air of Delhi is more polluted than Mumbai. अभी सेंटेंस को समझने के लिए एक छोटा सी चीज और आपको समझनी पड़ेगी। अब समझना क्या है वो ये समझना है। मैंने आप लोगों को जब एक वर्ब का बेसिक करवाया था, वर्ब का बेसिक करवाया था तो मैंने वहां पर एक बात बोली थी कि एक एक्टिव वर्ब होती है और एक पैसिव वर्ब होती है, याद हो तो। पैसिव की निशानी क्या होती है? बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। और बी की फॉर्म कौन सी होती है? Is, M, R और बी, ये फर्स्ट फॉर्म होती है। वॉज, वर, ये सेकंड फॉर्म होती है। बीन थर्ड फॉर्म होती है। बीइंग वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में I N G बात कहता हूं इसको मैं। अगर ये वाला स्ट्रक्चर आपको मिल जाता है, कौन से वाला? बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो वो किस में चला जाएगा? वो पैसिव में चला जाएगा। और पैसिव में क्या होता है? पैसिव में जाने का मतलब होता है इसमें सब्जेक्ट जो होता है वो रिसीवर होता है, वो रिसीवर होता है। क्लियर यहाँ पे? लेकिन एक्टिव में क्या होता है? एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है वो डूअर होता है। केवल डूअर ही नहीं, वो सेंट्रल आइडिया भी हो सकता है। यहाँ पे तो अलग अलग परिभाषाएं निकल के आई थी। क्लियर? अब मैं क्यों करवा रहा हूं ये चीजें, अभी देखो बच्चा यहां पर देखेगा, ये रही मेन वर्ब, मेन वर्ब नहीं, एक मिनट एक मिनट इसको रफ कर देते हैं। हाँ, बच्चा ये देखेगा ये बी की फॉर्म है सर, ये रही बी की फॉर्म, कौन सी? ये रही, आपने कहा ना सर ये बी की फॉर्म। फिर वो ये देखेगा पॉल्यूटेड पॉल्यूटेड पॉल्यूटेड, ये रहा यहाँ पर, वो ये रहा वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो वो इसको पैसिव कंसीडर करने की कोशिश करेगा, वो इसको पैसिव बोलेगा कि सर ये पैसिव है यहाँ पे, और पैसिव है तो यहाँ पर रिसीवर बनाने की कोशिश करेगा एयर को, और ये सेंटेंस का मीनिंग कुछ और निकलता बनेगा। लेकिन सेंटेंस का मीनिंग मुझे कुछ और है, मुझे मतलब मुझे क्या मतलब इस सेंटेंस का मीनिंग ही कुछ और है, आप पैसिव बनाओगे तो कुछ अलग निकल जाएगा। तो उसको समझाने के लिए कि क्या होता है, ये बी की फॉर्म है, उसके बाद ये पॉल्यूटेड लगा हुआ ये कुछ और है, तो वो चीज मैं आपको यहां पर समझा रहा हूं, तो उसको समझो जरा। यहां पर देखें, I am married, तो एम क्या हो गई और आई आई सब्जेक्ट हो गया, एम हेल्प मेन वर्ब हो गई, और ये मैरिड, मैरिड क्या हो गई, ये we three है, ये भी we three है, ये भी we three है, ये भी we three है और ये भी we three है। I am married, I am surprised, I am annoyed, I am tired, I am worried. In sentence का मतलब क्या है? इन सेंटेंस का मतलब है कि मैं शादीशुदा, मैं सरप्राइज, मैं हैरान हूं, मैं एनॉयड, मैं मतलब परेशान हूं, मैं I am tired, मैं थका हुआ हूं, I am worried, I am मैं चिंतित हूं।
ये मतलब है इसका। अब इसका ये मतलब थोड़ा है कि मेरी शादी करवाई गई, मुझे सरप्राइज किया गया, मुझे परेशान किया गया, मुझे थकाया गया, मुझे चिंतित किया गया, ये थोड़ा ना मीनिंग है। अरे आप किसी को बोलोगे कि भैया क्या हुआ, तो तुम कहोगे I am worried, मैं चिंतित हूं यार, I am tired, मैं थका हुआ हूं। तो आप बोलोगे ऐसे ही ना उस चीज को। ये मेन वर्ब है यहाँ पर, ये बी की फॉर्म लगी हुई है। सर ये we three आप लगा रहे हो तो ये पैसिव में क्यों नहीं जा रहा? रीजन ये है, ये पैसिव में ना जाने का, ये जो we three जो मैंने बोली ना, ये जो है यहां पर ये पास्ट पार्टिसिपल है, ये पास्ट पार्टिसिपल है। सर ये क्या चीज होती है? मैंने कहा we three जो होती है ना वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पास्ट पार्टिसिपल इसको कहते हैं, और ये एडजेक्टिव का काम करते हैं। एक्चुअल में ये सारे के सारे एडजेक्टिव बने हुए हैं, ये वर्ब नहीं है, ये एडजेक्टिव का काम करें। वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव का भी काम कर सकती है। और ये वाला कॉन्सेप्ट मैं अगली वीडियो में क्लियर करूंगा आप लोगों को, समझ में आया? अगर यहां पर कुछ ज्यादा समझ नहीं आ रहा तो don't worry, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगली वीडियो में अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे ये चीजें कि ये बी की फॉर्म क्या हो रही है सर, ये मतलब पैसिव क्यों नहीं बना रहे हैं, एडजेक्टिव क्यों कर रहे हैं, पास्ट पार्टिसिपल क्या हो रहा है, प्रेजेंट पार्टिसिपल, जीरंड, इन्फिनिटी, ये सारी चीजें जो अब बेसिक स्टार्ट कर रहा हूं मैं फिर से, उसके अंदर मैं चीजें करवाऊंगा। ये क्लियर यहाँ पे। तो फिर से यहां पर आओ जरा, एक मिनट इसको रफ कर देते हैं हम। ओके हाँ, the air of Delhi is more polluted than Mumbai. अब इसको ब्रेक करते हैं। अब मुझे लगता है कि आप लोग इस पॉल्यूटेड को वर्ब नहीं बोलोगे, यहां पर कुछ और कहना पड़ेगा इसको। वर्ब की मतलब कि है तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, लेकिन हम यहां पर क्या कहेंगे, इसको एडजेक्टिव कहेंगे। एक बार ब्रेक कर लेते हैं जल्दी से। ऑफ हो गई प्रीपोजिशन और दिल्ली हो गया इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, is हो गई मेन वर्ब, then होगी कंजंक्शन। तो ये एक क्लोज है यहां पे पूरा का पूरा, यहां तक क्लोज नंबर वन लिख देता हूं इसको मैं, क्लोज वन। इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए तो एयर जो है वो सब्जेक्ट बनेगा, the article है, मोर पॉल्यूटेड। अब ये क्या है, यहां पर ये जो पॉल्यूटेड है ये वर्ब की थर्ड फॉर्म तो है, लेकिन यहां पर ये एडजेक्टिव का काम कर रही है। सर कैसे कर रही है? तो धैर्य रखो यार, इस इस वीडियो में धैर्य रख लो, अगली वीडियो जैसे आएगी तो चीजें क्लियर हो जाएंगी कि ये एडजेक्टिव कैसे बना, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव कैसे बन गई, ये चीजें मैं कराऊं क्लियर कराऊंगा। अब आप लोगों को पास्ट पार्टिसिपल, प्रेजेंट पार्टिसिपल, इन चीजों का कराने का टाइम आ गया है। मैंने बेसिक में वो चीजें नहीं कराई हैं क्योंकि बेसिक और ज्यादा लेंथी हो जाता, तो सोचा प्रोनाउन स्टार्ट करवा देते हैं और जहां जरूरत पड़ेगी उसको मैं इंक्लूड कर लूंगा। और अब जरूरत पड़ रही है तो अगली जो वीडियो होगी वो डेफिनेटली मैं past participle, present participle, infinitive, gerund इनके ऊपर करवाने वाला हूं ताकि और चीजें क्लियर हो, सेंटेंस बढ़िया बने अब हमारा। तो ये एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है तो ये काम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन रहा है। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कैसे बन रहा है, क्योंकि ये देखो बी की फॉर्म लगी हुई, बी की फॉर्म यहाँ पर ये जो है अगर मेन वर्ब का काम करते तो उसके बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन गया। ये क्या कर रहा है, ये इस एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है, ये एडवर्ब है। देखिए मैं क्या कह रहा हूं, एक ऐसी कोई चीज होती है जिसको आप कंपैरेटिव में लेके जा रहे हो, जैसे टॉल, टॉलर को अगर आप कंपैरेटिव में लेके जा रहे हो तो टॉलर हो गया। कुछ ऐसी एडजेक्टिव होती हैं जिनका ई आर लगा के उसको बनाया नहीं जा सकता, जैसे ब्यूटीफुल, जैसे ब्यूटीफुल अगर ब्यूटीफुल को मुझे कंपैरेटिव में लेके जाना है तो ब्यूटीफुलर नहीं करूंगा मैं, मोर ब्यूटीफुल करूंगा, इसके पहले मोर लगा दूंगा मैं। अगर इसको सुपरलेटिव में लेके जाना है तो मोस्ट लगा दूंगा मैं। तो कुछ एडजेक्टिव ऐसी होती हैं जिनका ई आर से कंपैरेटिव या ई एस टी से सुपरलेटिव नहीं बनता। उसको कैसे करते हैं, उसके पहले मोर उसको कंपैरेटिव बना देते हैं, उसके पहले मोस्ट उसको सुपरलेटिव बना देता है। क्लियर? तो ये जो है वो मोर इसके पहले आकर इसको क्वालिफाई कर रही है कहेंगे तो एक एडवर्ब, एडवर्ब कहते हैं किसको, जो एक एडजेक्टिव को, जो वर्ब को, जो खुद को क्वालिफाई कर दे वो एडवर्ब होती है। देखो अगर पहली बार देख रहे हो ना तो वीडियो, तो डेफिनेटली जो चीजें मैं कह रहा हूं ये किसको क्वालिफाई कर रही हैं, ये वर्ब है, इसके बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आ रहा है, ये प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, सब्जेक्ट कहाँ हो रहा है, तो ये डेफिनेटली आप लोगों के समझ में नहीं आ रही अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं। तो बेटर यही होगा अगर इस वीडियो को अच्छे से यूटिलाइज करना है तो पिछली वीडियोस देखनी बहुत जरूरी है, कंपलसरी हैं, वो बेस हैं ये वीडियो समझने का। और जितनी भी वीडियो आएंगी अब वो पिछली वीडियो के ऊपर बेस्ड होंगी, क्योंकि मैं उनके अंदर कॉन्सेप्ट करवा चुका हूँ। अब बार बार उस चीज को करवाऊंगा तो यार वीडियो लेंथी हो जाएगी। अब मैं यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनाने बैठूं, इसको बताने बैठूं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या है, तो यार वीडियो तो आधे घंटे की और बन जाएगी इसमें एक्स्ट्रा, तो वो नहीं चाहता ना। तो ऑलरेडी जो चीजें अवेलेबल है आप उसका फायदा उठाओ यार, मैं अपना कॉन्सेप्ट आगे करा देता हूं ना। क्लियर? तो यहां पर अब मैंने चीजों को ब्रेक कर लिया है। अब यहां पर ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बना है, इसको ये एडजेक्टिव है, इसको क्वालिफाई कर रहा है एडवर्ब, तो ये एक तरीके का कंपैरेटिव हो गया, यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है। अब कंपैरिजन हो रहा है जरा देखो, then अब आगे कंपैरिजन था, ये मुंबई जो है वो सब्जेक्ट नंबर दो बनेगी। अब जरा यहां पर समझने वाली बात क्या है, समझने वाली बात यह है कि यहां पर सब्जेक्ट था एयर और यहां पर सब्जेक्ट था मुंबई। अरे आप हवा का कंपैरिजन कर रहे हो तो हवा का कंपैरिजन करो ना, जैसे दिल्ली की हवा पॉल्यूटेड है मुंबई की हवा से, दिल्ली की हवा ज्यादा पॉल्यूटेड है मुंबई की हवा से। इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, the air of Delhi is more polluted than Mumbai, कि दिल्ली की हवा ज्यादा पॉल्यूटेड है मुंबई की हवा से। एक्चुअल में तो यही मीनिंग आना चाहिए था ना अपने पास, लेकिन मैंने अभी क्या कहा, अगर आपने कंपैरिजन कर रहे हो तो अगर यहाँ पे सब्जेक्ट लिखा हुआ है तो बाद में जो चीज लिखी होगी उसी के साथ कंपैरिजन चला जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है मुंबई, तो कंपैरिजन ये भी सब्जेक्ट बना हुआ है, तो इस सब्जेक्ट के बीच में और इस सब्जेक्ट के बीच में कंपैरिजन हो जाएगा।
तो भैया आप हवा का किसी शहर के साथ कैसे कंपैरिजन कर सकते हो यार? यहां पर करना क्या चाह रहे थे, करना ये चाह रहे थे ना एक्चुअल में, जो आपके अंदर की भावना ये थी कि सर एक काम करो ना, यहां पर ये लिख दो then the air of Mumbai, ये लिख दो सर, ये वाला सेंटेंस हो जाएगा सर। इस then के बाद ये लिख दो the air of Mumbai, ये प्रीपोजिशन आ जाएगी, मुंबई इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ये सब्जेक्ट बन जाएगा। अब ये एयर और इस एयर के बीच में कंपैरिजन हो जाएगा। इस ये यहां पर जो देखेंगे ये दिल्ली की हवा थी, यहां पर मुंबई की हवा हो जाएगी, यानी दिल्ली की हवा का कंपैरिजन मुंबई की हवा से हो जाएगा। सर ये वाली चीज लिख दो। मैंने कहा बहुत सही, आना तो यही है, the air of Mumbai ही आना है यहाँ पे। लेकिन जरा देखो हम कर क्या रहे हैं, हम कर रहे हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन भैया। डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन यानी एक तरीके का समझो, प्रोनाउन करते ही क्यों, प्रोनाउन करते ही इसलिए ताकि रिपीटेशन रोक सके नाउन की, समझ रहे हो? अरे एक बार एयर आ चुका तो उसका दोबारा से यूज क्यों करें यार? यहां पर ये एयर क्यों यूज करके ले रहे हैं हम, किस लिए ले रहे हैं? तो इसकी रिपीटेशन तो रोकनी पड़ेगी, इसकी रिपीटेशन रोकनी पड़ेगी, साथ ही साथ मुझे ये संकेत करना पड़ेगा कि एयर की बात हो रही है। समझ में आया क्या? The air of Mumbai is more polluted than the air of Mumbai. यहां पर करना क्या था, मुझे इस the air की रिपीटेशन रोकनी है। देखिए सेंटेंस बिल्कुल सही है यहाँ पे, या अगर आप फुल स्टॉप लगा देते, मैं ही नहीं कह रहा, लेकिन बार बार नाउन की रिपीटेशन क्यों कर रहे हो, समझ रहे हो? प्रोनाउन बैठा, प्रोनाउन को फिर बनाया ही क्यों अगर नाउन की बार बार रिपीटेशन करनी थी तो? क्लियर? अब मुझे लगता है कि थोड़ा सा मुझे कलर चेंज कर लेना चाहिए, ग्रीन कर लेते हैं। तो एयर, the air of, यहां पर करना क्या था, इस the air की रिपीटिशन मुझे रोकनी है, रिपीटिशन रोकनी है। तो यहां पर ये बैठे ना चार महाशय, संकेत भी करेंगे, करवा भी यही रहा हूं। तो यहां पर क्या आना था, the air की जगह क्या लिख देते हैं, that of Mumbai कर देते हैं, that of Mumbai कर देते हैं। इसके बाद ये है the air of Delhi is more polluted than that of Mumbai. तो दैट जो है एक प्रोनाउन है, प्रोनाउन होने के नाते भैया ये सब्जेक्ट बन ही जाएगा, और इस एयर का और इस दैट का कंपैरिजन हो जाएगा, क्योंकि दैट देखा जाए तो डेमोन्स्ट्रेट यानी संकेत ही तो एयर की तरफ कर रहा है। तो ये चीज है थी यहां पर। ये सेंटेंस सही कैसे होना था, सेंटेंस सही ऐसे होना था, the air of Delhi is more polluted than that of Mumbai होना था यहाँ पे। इस चीज का ध्यान रखना कि कंपैरिजन सब्जेक्ट के बीच में ही, अगर आप सब्जेक्ट के बीच में कर रहे हो तो अगली बार सब्जेक्ट ही लेकर आओ, कंपैरिजन करना है यहाँ पे। अगर ऑब्जेक्ट के बीच में कंपैरिजन कर रहे हो तो ऑब्जेक्ट लेके आओ। सेम चीजों के बीच में कंपैरिजन होगा, अलग अलग चीजों में कंपैरिजन नहीं चल जाएगा। ओके क्लियर यहाँ पे? उम्मीद कर रहा हूं कि मैं आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो यार कमेंट कर दिया करो कि हाँ समझ में आया, नहीं आया तो तब भी बताओ यार, अगली वीडियो में उसको डिस्कस करेंगे हम अच्छे से बैठ के।
ओके, अब चलते हैं आगे। ये वाला कॉन्सेप्ट मैं अगली वीडियो में करवा दूंगा, टेंशन नहीं लेने का कि भैया क्या करें सर इसमें आगे हमें समझ नहीं आया, अगली वीडियो में इस चीज को भी क्लियर कर देंगे। आज डेमोन्स्ट्रेटिव से काम चला लो यार। ओके, उसी के ऊपर बेस है एग्जाम्पल, अभी डेमोन्स्ट्रेटिव करवा के आ रहा हूं तो उसी के ऊपर हम करेंगे। जरा आओ जरा। Karan's car is costlier than Roshni, the cost of Karan's car is higher than Roshni. यहां पर ऑप्शन मैंने दे रखे हैं इन दोनों के लिए, ये जो ऊपर करण वाला ये लिखा हुआ है और ये जो नीचे लिखा हुआ है दो कॉस्ट वाला, इनके लिए सेम ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन दिए हैं। अब अगर आप कर पाओ तो बहुत बढ़िया बात है, वीडियो पॉज करके एक बार खुद से एक बार करने की कोशिश करो कि क्या होगा, हो जाती है तो काफी अच्छी बात है। चलिए करिए कोशिश। ओके, मैं उम्मीद करता हूं कि आपने करने की ट्राई की होगी। अगर जिन्होंने नहीं भी किए तो don't worry, आप सीखने के लिए आए हो, आप सीख जाओगे इस चीज को। क्या है सर, क्या कर रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव कर रहे हैं, याद होगा इतनी चीज तो बार बार बोल रहा हूं, डेमोन्स्ट्रेटिव डेमोन्स्ट्रेटिव, संकेतवाचक, ताकि आप लोगों के दिमाग में वो चीज बैठ जाए। तो पहला सेंटेंस करते हैं, Karan's car is costlier than Roshni. ये करण's कार का, इस करण's का मतलब क्या है, करण की गाड़ी, ध्यान रखना इस चीज को, करण की गाड़ी। तो इज क्या है यहाँ पे, इज है मेन वर्ब। इसके लिए सब्जेक्ट कौन होगा, सब्जेक्ट होगा कार, नाउन है, कॉमन है, क्लियर। यहाँ पे ये करण क्या कर रहा है, करण इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो ये नाउन पोसेसिव का काम कर रहा है, पोसेशन का, यानी अधिकार जताने वाला, एक तरीके का एडजेक्टिव के तरीके से काम कर रहा है। एडजेक्टिव बहुत बोल मत देना, काम एडजेक्टिव के तरीके से कर रहा है, क्योंकि कार की विशेषता बता रहा है ना, कार के बारे में बता रहा है, किसकी गाड़ी भैया, करण की गाड़ी। तो कार हो गया सब्जेक्ट, करण इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव पोसेसिव नाउन हो गया। Is main verb होगी। अब ये कॉस्टलियर क्या है, कॉस्ट कॉस्टलियर, ये एडजेक्टिव है भाई, एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है। ये एक क्लोज हो गया। आगे ये then conjunction लिखा हुआ है, आगे रोशनी सब्जेक्ट नंबर दो बना हुआ है, क्लियर। अच्छा, पिछली वीडियो में शायद मैंने बताना भूल गया होगा, ये that of Mumbai, इसके बाद मुंबई के बाद इज जो वर्ब है वो अंडरस्टूड है, इसका ध्यान रखना। अभी जैसे मैंने यहाँ पर एम के बारे में बोला था ना, एम वर्ब अंडरस्टूड है, यहाँ पर भी is verb understood है। कहाँ वर्ब अंडरस्टूड नहीं होगी वो आगे जैसे जैसे हम बढ़ेंगे वीडियो के अंदर वो मैं बता दूंगा। अभी टेंशन इतनी ज्यादा नहीं लेनी है कि कहाँ होगी कहाँ नहीं होगी, हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, जितना समझा रहा हूँ उतना समझ लो बस। ओके, यहाँ पर फिर से आते हैं, Karan's car is costlier than Roshni, इसमें एक वर्ब जो है वो भी अंडरस्टूड है, is is verb जो है वो अंडरस्टूड है। अब बात यह है कि यहां पर सब्जेक्ट क्या बना हुआ है, यहां पर सब्जेक्ट बना हुआ है कार, यहां पर सब्जेक्ट क्या बना हुआ है, यहां पर सब्जेक्ट बना हुआ है रोशनी। कंपैरिजन कर रहे हैं, कैसे पता चला, क्योंकि ई आर लगी हुई है।
कंपैरिजन कर रहे हैं तो सब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्वियसली सब्जेक्ट के साथ होगा। तो मुझे बताओ यार, कार का कंपैरिजन तुम रोशनी के साथ कैसे कर सकते हो? ये कैसे कह सकते हो कि कार ज्यादा महंगी है, कार जो है वो ज्यादा महंगी है रोशनी से? <laughs> ये चीज कैसे पॉसिबल हो सकती है? अरे भैया कार का कंपैरिजन कर रहे हो तो कार लेके आओ यार, समझ रहे हो इस चीज को मैं क्या कह रहा हूं? अगर किसी चीज का कंपैरिजन कर रहे हो तो कोई चीज लेके आओ, ह्यूमन बींग का कर रहे हो तो ह्यूमन बींग लेके आओ वहां पे। यहां पर तो तुम एक कार का कंपैरिजन कर रहे हो तो यहां पर सब्जेक्ट में कार आनी चाहिए थी, ना कि रोशनी आनी चाहिए थी। अब सबके सामने यहां पर रही चार ऑप्शन, कौन सा आएगा? चलो एक एक करके बात कर लेते हैं। That of रोशनी, भैया दैट तो तब लगाते अगर इससे पहले यहां पर ऑफ वाली कोई चीज लगी हुई होती, ये दैट को हम ही करेंगे। That of रोशनी, ये वाला नहीं आ रहा तो ये वाला क्यों आएगा भाई, समझ में आया? ये दो ऑप्शन रह रहे हैं सर। रोशनीज कार लिख दो यहाँ पे, then Roshni's car, ये लिख दो कि सर यहाँ पर ये कार जो है सब्जेक्ट बन जाएगा, रोशनी के ऊपर अधिकार जताने वाला एक नाउन के रूप में पोसेशन का काम कर लेंगे। ये वाली चीज सही है सर, कंपैरिजन हो जाएगा सेम टू सेम। मैंने कहा बात तो बिल्कुल सही है यार तुम्हारी, बिल्कुल सही एकदम बात, लेकिन आएगा यहाँ पे ए। सर ऐसा क्यों? मैंने कहा भैया बात हो रही है कार की, ये चीज अंडरस्टूड मानी जाएगी भाई। कार जो कार की ऑलरेडी बात हो चुकी है तो इसके ऊपर जो ये चीज है, अगली बार जब हम कार का रिपीटेशन या कार की बात करेंगे तो वहां पर चीज अंडरस्टूड होगी कि करण की गाड़ी की कीमत, करण की गाड़ी जो है वो ज्यादा महंगी है रोशनी की, मैं रोशनी की गाड़ी से। तो यहाँ पर रोशनी की गाड़ी लिखना जरूरी नहीं है, केवल एपोस्ट्रोफे एस लगा के छोड़ दो, एपोस्ट्रोफे एस लगा देंगे और आगे फुल स्टॉप लगा देंगे तो सेंटेंस बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या होगा पूरा sentence? Karan's car is costlier than Roshni's, ये होना है यहाँ पे। यहाँ पर कार जो है वो अंडरस्टूड होगी, इज जो है वो अंडरस्टूड होगी, ये दोनों चीजें अंडरस्टूड हो जाएंगी। मैं नहीं कह रहा ये सेंटेंस सही, ये अगर आप रोशनीज कार लिख दोगे तो गलत होगा, नहीं बिल्कुल सही होगा, लेकिन मैं कार की रिपीटेशन कैसे रोकूंगा यार? कार की रिपीटेशन रोक दो, सिंपल लिख दो रोशनीज, वहां पे कार अंडरस्टूड हो जाएगी। क्लियर? अब अगला सेंटेंस देखो जरा, the cost of Karan's car is higher than Roshni. अब यहां पर देखेंगे ऑफ प्रीपोजिशन है, कार इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, करण इसके ऊपर अधिकार जता रहा है और कार का अधिकार इस कॉस्ट के ऊपर है। ये ऑफ प्रीपोजिशन याद है नहीं याद है? ये अधिकार जताने के लिए, सिलेक्शन करवाने के लिए काम करती है। अब यहां पर ऑफ प्रीपोजिशन है वो दो काम करती है, एक तो किसी का सिलेक्शन करवाना हो उसके लिए ऑफ लगाते हैं, या फिर किसी का अधिकार जताना हो तो वहां पर ऑफ प्रीपोजिशन लगाते हैं। अभी फिलहाल हम अधिकार के तौर पे इसका यूज कर रहे हैं, जितने भी हमने इस इस वीडियो में देखा है वो अधिकार के तौर पे ही यूज किया है। Okay, the cost of the cost of Karan's car is higher than Roshni.
ऑफ प्रीपोजिशन होगी, कार इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया, करण इसके ऊपर अधिकार जताने वाला एक नाउन है, पोसेशन का काम कर रहा है ये। क्लियर। Is main verb होगी, इसके लिए सब्जेक्ट चाहिए तो कॉस्ट इसके लिए सब्जेक्ट का काम करेगा। क्लियर। हायर क्या है, हाई, हायर, हाईएस्ट, तो ये डिग्री है, कंपैरेटिव डिग्री है, एडजेक्टिव है, और इसके बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, then conjunction है, रोशनी फिर से सब्जेक्ट बना हुआ है यहाँ पे। भैया यहाँ पे सब्जेक्ट कॉस्ट था, यहाँ पे सब्जेक्ट आपने रोशनी बना दिया, कंपैरिजन इनके बीच में हो गया। भैया कंपैरिजन तो हो रहा है ना, कॉस्ट की आप कंपैरिजन कर रहे हो कॉस्ट का, वहां पे आपने लगा दी रोशनी। भाई क्या था कि कीम की करण की गाड़ी की कीमत ज्यादा है रोशनी से। अरे भैया रोशनी से कैसे करोगे, रोशनी की गाड़ी की कीमत से ज्यादा करोगे ना, रोशनी कैसे कर दोगे, रोशनी कैसे कर दोगे। अब यहां पर बदलो भाई क्या आएगा यहाँ पे, अब यहां पर लगाना तो ये है कि भाई रोशनीज कर दें, रोशनीज कर देंगे, अगर यहां पर रोशनीज कर देंगे तो रोशनीज का मतलब होता है रोशनीज कार, अरे रोशनीज कार, रोशनीज कार, भाई यहां पर कार सब्जेक्ट बन जाएगा, लेकिन यहां पर तो सब्जेक्ट कॉस्ट यानी कीमत बना हुआ है ना, ना कि कार बना हुआ है इस बार। इस बार तो इस रोशनीज लगाने से भी काम नहीं बनेगा, यानी ये दोनों लगाने से भी काम नहीं बनेगा। क्या लगाएं, that of रोशनी कर दें क्या, अरे चलो that of रोशनी कर देते हैं, चलो इसकी जगह। Then के बाद अगर ये कर देते हैं that of रोशनी, तो इसमें क्या होगा भैया, ये दैट तो चलो माना इसने इसके ऊपर कर दिया सब्जेक्ट, ये यहां पर हो गया, ये सब्जेक्ट बन गया, ये दैट को कॉस्ट को इसने डेमोन्स्ट्रेट कर दिया, डेमोन्स्ट्रेटिव के तौर पे यहां पर आ गया। क्लियर। ये ऑफ प्रीपोजिशन हो गया रोशनी, भैया ये रोशनी की कीमत हो जाएगी यहाँ पे, रोशनी का अधिकार हो जाएगा कीमत के ऊपर, बात तो ये हो जाएगी। आना क्या था, गाड़ी की कीमत दिखानी थी मुझे तो, तो रोश that of रोशनी भी गलत हो जाएगा इसमें, इस वाले सेकंड वाले में। तो क्या करें सर, भाई ये देखो ये बैठा, तो यहां पर अगर आप एपोस्ट्रोफे एस लगा देते हो that of रोशनीज, तो that of रोशनीज का मतलब क्या होगा, that of Roshni's car. तो यहां पर कार जो है वो अंडरस्टूड होगी, कार इसमें रोशनी का अधिकार कार के ऊपर और कार का अधिकार इस दैट के ऊपर, और that that demonstrate मतलब संकेत कर रहा है कॉस्ट के ऊपर, और यहां पर सब्जेक्ट और इसका कंपैरिजन हो ही जाएगा यहाँ पे। तो आना क्या है यहाँ पे, the cost of Karan's car is higher than that of Roshni's, ये आना था सेंटेंस, ये था हमारे सामने। क्लियर। तो ऊपर वाले के लिए क्या है यहाँ पर, कहाँ गया ए, और नीचे वाले के लिए क्या है डी। मैं इशारा लगा देता हूँ यहाँ पर, इसके लिए ए आएगा और इसके लिए डी आएगा। समझ में आया? ओके, एक लास्ट सेंटेंस है और ये और कर लेते हैं, फिर हम आज की वीडियो का यहीं समापन करेंगे।
The stories of Mahabharata are more interesting than the Ramayana. तो मेरी एक रिक्वेस्ट ये रहेगी कि वीडियो पॉज करें, अगर कॉन्सेप्ट समझ में आया है तो इंप्लीमेंट करो, कि इस सेंटेंस को करने की कोशिश करो कि क्या किया गया है यहाँ पर, क्या समझ में आया है। अगर गलती करोगे ना तो डेफिनेटली आप लोगों को चीज समझ में आने वाली है। भैया देखो, किसके मन में डाउट उठते हैं? जो कोशिश करता है उसके सामने गलतियां आती हैं, उसके मन में डाउट होते हैं। मूर्खों के दिमाग में कभी भी डाउट होते ही नहीं है, क्योंकि वो कभी करते ही नहीं है यार काम, कहाँ से उसके अं, उनके अंदर डाउट पैदा हो जाएंगे। तो कोशिश करो इसको करने की। ओके, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने कोशिश की होगी। देखो जेन्युइन स्टूडेंट या जेन्युइन जो कंपटीशन की तैयारी कर रहा है वो विद्यार्थी जो है वो कोशिश जरूर करेगा, वही होता है। और वही लगता है कि यार हाँ मैं मेहनत कर रहा हूँ तो मुझे अच्छा लग रहा है उस चीज में। अब यहां पर अरे कहाँ गया, ये रहा। अब the stories of Mahabharata are more interesting than the Ramayana, इसको ब्रेक करेंगे, ऑफ प्रीपोजिशन होगी, महाभारता इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया, आर मेन वर्ब होगी। अब ये मोर जो है वो आर जो है वो आर के लिए सब्जेक्ट का काम करेगा, ये स्टोरीज ये सब्जेक्ट बनेगा। अब इंटरेस्टिंग ये है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ये एडजेक्टिव है। करवाऊंगा ये I N G वाले कैसे सब्जेक्टिव एडजेक्टिव हो सकते हैं, अभी थोड़ा सा धैर्य रखो यार, पास्ट पार्टिसिपल प्रेजेंट पार्टिसिपल आएंगे वो मैं चीज करा दूंगा, अभी समझो इस चीज को। अब I N G वाले सर ये क्यों नहीं हो सकते, समझो यार। देखो आ, फिर भी थोड़ा बहुत मैं करवाने की कोशिश करता हूँ। राम is playing cricket, देखिए जो I N G वाली जो अगर आप इसको वर्ब मानोगे, इस इंटरेस्टिंग को अगर वर्ब मानोगे तो इसमें एक्शन होता हुआ आपको होना, मतलब उसमें कंटिन्यूटी होनी उस एक्शन में। यहाँ पे राम क्रिकेट खेल रहा है, इस प्लेइंग में कंटिन्यूटी है, एक्शन में कंटिन्यूटी है। इंटरेस्टिंग में क्या कोई कंटिन्यूटी है? सोचो, the stories of Mahabharata are more interesting, interesting में कोई कंटिन्यूटी हो रही है क्या? अरे आप बोल दिया ना मूवी इंटरेस्टिंग है, तो वो इंटरेस्टिंग है मतलब दिलचस्प है, वो चीज दिलचस्प दिलचस्प हो रही है, ऐसा कुछ तो नहीं है ना वहां पे, ये चीज तो नहीं है। तो अगर आप अगर इसको मेन वो बोलने की, अब बच्चा तो यही कोशिश करेगा ना, इसको I N G लगा हुआ है कंटिन्यूटी में डालने की कोशिश करते हैं सब। तो अगर आप किसी चीज को कंटिन्यूटी में डाल रहे हो तो उसमें एक्शन देख लेना कि वो कंटिन्यूटी में होने वाला है या नहीं, इस इंटरेस्टिंग में क्या कंटिन्यूटी में होगी, वो होगी नहीं, तो इसलिए आप इसको वर्ब में डालोगे नहीं। क्लियर? फिर भी इसको अच्छे से क्लियर कर देंगे, मैं ज़्यादा इसके ऊपर डिटेल में अभी नहीं जाना चाहता क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेंथी वीडियो बन रही है, तो इसको क्लियर करेंगे, टेंशन ना लो। ऐसा नहीं है कि वीडियो लेंथी बन रही है तो इसको क्या क्लियर नहीं करेंगे, बहुत अच्छे से क्लियर करेंगे, लेकिन इस वीडियो के लिए बस इतना ही रख लेते हैं, अगली वीडियो में करेंगे इस चीज़ को। ये सेंटेंस करते हैं अपना, the stories of Mahabharata are more interesting than the Ramayana. ये इंटरेस्टिंग जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बना, ये एडजेक्टिव है, ये मोर इसको क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब हो गया। क्लियर? तो ये the article है, आर्टिकल लिख नहीं रहा हूं, ये चीज समझ आना, यहां से लेके यहां तक ये हो गया क्लोज वन।
क्योंकि एक सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर आ चुका है। Then यहाँ पे कंजंक्शन हो गया, क्लियर। अगले आगे जो चल गया वो एक और क्लोज चल जाएगा, उसमें एक सब्जेक्ट वर्ब अपना आ जाएगा। अब क्या कर रहे थे, सब्जेक्ट कर रहे थे, कंपैरिजन सब्जेक्ट का सब्जेक्ट के बीच में कैसे पता चल रहा है सर कंपैरिजन कर रहे हैं, ये मोर लगा हुआ ना, ये then लगा हुआ, इससे पता चल रहा है कंपैरिजन कर रहे हैं। तो यहाँ पर रामायणा जो है वो सब्जेक्ट बना हुआ है, सब्जेक्ट नंबर दो है। तो यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे हैं, कंपैरिजन होता है किसके बीच में, वही सब्जेक्ट के बीच में, सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट के साथ, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्ट के साथ होता है। ऑब्जेक्ट वाला मैंने अभी कराया नहीं है, ऑब्जेक्ट वाला भी कराऊंगा, लेकिन अभी सब्जेक्ट का समझो। तो यहाँ पर कहाँ गया, हाँ यहाँ पर स्टोरीज लिखा हुआ था, ये सब्जेक्ट बना हुआ है, इसका ही कंपैरिजन कर रहे थे। कह क्या रहे थे कि महाभारत की जो कहानियां हैं वो ज्यादा इंटरेस्टिंग है रामायण जो रामायण में लिखी हुई है उनसे। तो यहाँ पर कंपैरिजन आप अगर स्टोरीज का कर रहे हो तो बाद में भी स्टोरीज ही लेके आनी थी ना, तो यहाँ पर तो आपने रामायणा लगा दिया तो गलत हो गया ये। भाई स्टोरी का कंपैरिजन कर रहे हो तो स्टोरी लेके आओ यहाँ पे, तो ये सब्जेक्ट यहाँ पर तो रामायणा बना हुआ तो रामायणा तो गलत हो गया। करना क्या चाहते थे, कहना क्या चाहते थे सर, एक काम करो ना, कह दो ना यहाँ पे that of Ramayana, ये था सर। ये दैट जो है वो स्टोरीज को संकेत कर देगा, यहाँ पे उसकी तरफ इशारा कर देगा, यहाँ पर ये आ जाएगा और यहाँ पे सब्जेक्ट बन जाएगा और कंपैरिजन स्टोरीज और दैट के बीच में कंपैरिजन हो जाएगा। सर यही था, ऐसे कर दो। अगर जिन्होंने ये किया है तो तुम हो रट्टू तोते। रट्टू तोते कैसे, जरा ध्यान देखो, ये स्टोरीज लिखा हुआ है, स्टोरीज लिखा हुआ है, ये क्या है, प्लूरल है, ध्यान रखना इस चीज को। और ये दैट किसके लिए आता है, दैट जो है वो सिंगुलर के लिए आता है, दैट जो है वो सिंगुलर के लिए आता है। आना क्या था, आना था those, those of Ramayana, यही आना था भाई। भाई देखो जरा वहां पर बात क्या हो रही है, सिंगुलर की हो रही है, प्लूरल की हो रही है, इस चीज को भी ध्यान रखना है। ओके, उम्मीद करता हूं ये चीजें समझ में आ गई होंगी। आज के लिए इतना ही था। अब तक हमने क्या किया, this, that, these, those, ये चीजें हमने की हैं। सर इसमें तो आपने ये दैट और दोज कराया, दीज और दिस कहाँ है? भाई ये समझो, ये मैंने दैट क्यों लगाया, मतलब यहाँ पर अगर मैं लगा रहा हूँ, यहाँ पर दैट क्यों लगाया था मैंने, ये जो दैट लगा रखा है, यहाँ पे दिस क्यों नहीं लगाया। देखो अगर एक बार ऑलरेडी किसी चीज का जिक्र हो चुका है ना, तो उसके लिए दिस नहीं दैट लगाते हैं। एक तो सिंपल सी ये बात है, फिर से बोल रहा हूँ, ऑलरेडी अगर किसी चीज का जिक्र हो चुका है, दोबारा से उसका अगर आप वर्णन मतलब कि क्या कहते हैं, जिक्र करना चाहते हो, इसके लिए कोई मुझे इंट्रोडक्शन उसका दोबारा से करना चाहते हो, ऐसे समझो उसका परिचय दोबारा से करना चाहते हो, तो उसके लिए दिस नहीं दैट आता है। समझ में आया? और ये चीजें मैं करवाई करवाई हुई है मैंने, एडजेक्टिव वर्सेस प्रोनाउन का जो मैंने किया था, तो उसके अंदर मैंने ये सब चीजें करवाई थी, तो वहां पर भी आप चीजें समझ सकते हो। और ये कौन सी अभी खत्म हो गई है, अभी तो चलेगा, अभी तो यहाँ पर बेसिक आएगा।
उम्मीद करता हूं कि ये कॉन्सेप्ट जो मैंने आप लोगों को समझाया है डेमोन्स्ट्रेटिव वाला, वो आपको समझ में आया होगा। नहीं आया तो फिर से वीडियो देखिए, फिर भी नहीं आया तो कमेंट करिए, मैं आपका रिप्लाई करूंगा। और एक अलग से डाउट के लिए मैं एक वीडियो बना भी दूंगा आप लोगों को। क्लियर? तो अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा फेसबुक का, टेलीग्राम का, तो जाकर ज्वाइन करिए, वहां पे आप लोगों को इससे रिलेटेड पीडीएफ मिल जाएगी। और भी आपके पढ़ाई से रिलेटेड, स्टडी मटेरियल से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें वहां पर अवेलेबल हैं, वो जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक तो बनता है, सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से मेहनत मुझे मतलब मेहनत करने में हौसला, मेहनत करने में हिम्मत आती है कि हाँ कि बच्चे देख रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, इसमें तो कोई पैसा नहीं लगता ना। तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, मतलब लाइक तो वीडियो करिए, सब्सक्राइब चैनल को करिए, और शेयर शेयर तो भैया आप चैनल को भी करिए, आप वीडियो को भी करिए, आपको कोई पाबंदी नहीं है इस चीज़ की। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आ गई होगी। तो कोई भी डाउट है कमेंट करिए। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video.